यूपी के जनपत बरेली में दबंगों ने तीन घरों में मारपीट कर लूट को अंजाम देने का मामला सामने आया है जहां दोस्तों ने सराब पीने के बाद एक लड़के का मोबाईल छील लिया, सको लेकर बिबाद बढ़ गया पताते चले मामला थाना सुबास नगर के चर्च बाली गली का है जहां के तीन परिवारों ने एकत्रे थोकर वरिष्ट पुलिस अदिछक के आफिस में प्रार्थना पत्र सौपा है और दबंगों के खिलाफ कारवाई की मांग की है आरोप है कि वहीं के रहने वाले सुरेंदर चौहान के पुत्र विसाल को फर्मान कलुआ वा नहाल ने पहले सराप पिलाई फिर विसाल का मोबाई छीलिया ब्रोद करने पर उत्त लोगों ने अग्यात पचास से साथ लोगों के सुरेंदर यादब रंजीत सिंग एवं सुरेंदर चौहान के घर धावा बोल दिया सुरेंदर चौहान के पुत्री आरती ने बताया कि फर्मान ने उसके सर पर कमंचा रखकर अलमारी की चाबी ले ली और लगबग सत्तर हजार नगत तीन लाग के जेवर लूट कर ले गए साथ ही दो गाड़ियां भी तोड़ दी पीड़तों ने दबंगों के खिलाफ कारवाई की मांग उन्हाँ के लिए वरमान का में में मुखिया और उनको लिए अगमें जादा वह हम लोगी सुनवाई नहीं हो रहे इस वेज़े से आपके पास आये और मौमडर लोग थे और कम साट सतर लोग आये ते जिमने तीन चाह लोग को हम जानते हैं एक अनम कलुगा है फर्मान है और उसका क्या नम क्या नम था बूरा यह तीन चाह लोग जानते हैं बागी सब आग ग्याद ब्यक्ति थे करेली कर गया ना के थे कुछ लोग हम जानते नहीं है सब ढाटा बांदे हुए थे लूट पार्ट करी उनके दस-पांचेजार रुपए जो गरीब लोग है दस-पांचेजार जो रखे बो लेगा इनके निकाल के अहत्यार लेकर है सबके हान में तमंचा कुलाडी और रौडे थी लोई की और दो गाड़ी हमारी तोड़ के गए आड़ी पुलिस ने कोई अक्षम नहीं लिया हम लोग भाही आड़े टै हमारे पडोस मेरा एनके प्रोस मेल रहते हमारी वी गारी तोड़ गए किरन, हमारे कोई मसला नहीं था, हमारे घर में तोड़ फोड़ कर गए की, दीज बचाएं कि मैं चक्कर में, उन्हीं लोग, मॉंड़ लोग उन्हें, फर्मान है, हाँ जही सब लोग है